तो कैसे हैं आप लोग आप में से मेक्जिमम लोग इस लड़के को जानते होंगे जिसका नाम है कैरी मिनाटी हाँ आप आपने सही सुना आज की इस विडियो में हम बात करने वाले कैरी मिनाटी की सकसिस श्टूरी के बारे में कैसे कि स्कूल डॉपाउट बच्चे ने पर इतनी बड़ी सक्सेस कैसे हासिल करी अजय नागर जिसे आप केरी मिनाटी के नाम से जानते हो and he was born in फरीदाबाद on 12th जून 1999 केरी मिनाटी ने अपनी स्कूल in DPS डैली पबलिक स्कूल 2016 तक करी और एकोनोमिक के पेपर के डर से कि इसमें पास हुपाऊंगा की नहीं अपनी बोर्ड एक्जाम भी स्किप कर दी 2014 में 15 साल की उमर में केरी मिनाटी ने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया यूट्यूब पर केरी का पहला चैनल था स्टेल्द फिर्ज नाम से जिसको आप सर्च कर सकते हो अभी भी जिस पर अभी भी केरी की पुरानी वीडियोस डली हुई अल्रेड़ी अब उस पर्टिकुलर टाइम पर इस चैनल पर इतना अच्छा रिस्पांस नहीं मिला सनी दियोल जैसे सेलिब्रिटीस की और दो साल लगातार मेनत करते करते 150 वीडियोस अपलोड करी जो कि वीडियोस अच्छा परफॉर्म कर रही थी और फिर केरी मिनाटी ने प्लान किया कि वो अपनी स्टडिस को डिसकंटीनूट कर देगा अगर वो 50,000 सब्सक्राइबर तो वैलते फिनिश होने तक अचीव कर लेता है तो और उसने वो 50,000 सब्सक्राइबर का माइल स्टोन अचीव भी करा और एग्जेटल जिसा खुद को बोला था कि अपनी स्टडिस को डिसकंटीनूट करके यूट्यूब पर ध्यान देगा एग्जेक्ली वही किया इसका रिजन सब्सक्राइबर के नंबर फॉल्वर्स बिल्कुल भी नहीं था केरी को खुद के ओपर इतना ज़्यादा विश्वास था और उसे पता था कि उससे एग्जेक्ली चाहिए क्या और उसे क्या करना है फिर इसी चीज के लिए उसने अपने पैरेंट्स को कन्विस करा एक अच्छा सा कम्पिटर और शूटिंग करने के लिए रूम अरेंज किया एंड दैन ही प्लान कि जैसे ही हंड्रेट के सस्क्राइबर पूरे हो जाते है तो वो यूट्यूब को फूल टाइम करेगा केरी मिनारटी के डेडिशन से पैशन से उसके पैरेंट्स ने उसकी ये बात मानी उसको परिमिर्शन दी कि जो तुझे अच्छा लगता रूर कर जैसे जैसे केरी मिनार्टी वीडियोस बनाते रहा, उसे समझ में आया कि जो audience उसके वीडियोस को देखने आ रही है, वो gameplay count, जो वो mimicry कर रहा है, जो comments कर रहा है, वीडियोस के उपर, उसको देखने के लिए आ रही है, और इसी को देखते हुए, केरी मिनार्टी ने अपने channel क नाम कैरी डियोल चेंज कर लिया जहां पर उसने रोश्टिंग वीडियोस बनाना शुरू करी जो कि उस टाइम में इंडिया में कोहीं भी नहीं कर रहा था यह आइडिया बैसिकली कैरी मिनाटी ने जो आउट ओफ इंडिया की क्रियेटर्स से उनको देख कर लिया और यहां पे प्लस पॉइंट यह था कि इंडिया में उस पटिकुलर टाइम पे रोश्टिंग का कॉंटेंट को ही नहीं बना रहा था जिसके करण लोगों को कैरी मिनाटी का कंटेंट और ज्यादा पसंद आया फिर बात आती है टर्निंग पॉइंट की बीबी की वाइस जो की उस ट साथ साथ जो बीबी के फेंस थे उनको यह पसंद नहीं आया और बीबी के फेंस ने और कैरी मिनाटी को उल्टा सुल्टा बोलना श्टार्ट कर दिया लेकिन आपको जानके हैरानी होगी कि बीबी की वाइस खुद इस कॉंट्रवर्सी को खदम करने के लिए कैरी मिनाटी क साथ आये उसको सपोर्ट किया जिसके बाद केरी मिनाटी और बीबी की वायस की बहुत अच्छी दोस्ती हो गई फिर केरी मिनाटी को लगा कि लोग उसकी रोश्टिंग वीडियोस को ज्यादा पसंद करते हैं और जो नाम था केरी डियॉल वो इतना मेच नहीं करता है करेंट केरी मिनाटी जो की एक अलग सा नाम था और यह वर्ड केरी मिनाटी उसकी खुद की एक क्रियेशन है और इस नाम केरी मिनाटी को मेगजियम लोग जानते हैं फिर इसके बाद केरी मिनाटी ने ओर रोश्टिंग वीडियोस बनाना शुरू करी सेलिब्रीटिस को रोश्ट क और केरी मिनाटी ने एक वीडियो अपलोड करी YouTube versus TikTok the end जो की वीडियो बहुत जदा वाइरल हो गई थी एक TikTok influencer आमीर सिद्ध की को रोष्ट किया था और वो रोष्टिंग थोड़ी पस्तल हो गई थी जिसमें केरी ने उसकी grammatical mistake और भूसी ऐसी चीज़ों को उठा के रोष्ट कर दिया था जो कि YouTube की policy के against था और इसलिए YouTube ने अपने platform से केरी मिनाटी की वो वीडियो रिमूव कर दी इस चीज़ का केरी को भोजरा जटका भी लगा लेकिन फिर उसने और अच्छा content बना के अपने audience को सब किया और आज आप सब केरी मिनाटी को बहुत अच्छा से जानत है 2020 में केरी मिनाटी, Forbes 30, Under 30 में feature हुए थे और 2019 में top 10 next generation leaders by the time magazines में भी केरी मिनाटी को feature किया गया था और इसके लाओ केरी मिनाटी most popular American actor Tom Cruise से ही मिले जिसमें वो Mission Impossible को promote कर रहे थे एक ऐसा लड़का जो की exam की डर से board exam drop कर देता है आज वो इस मुकाम पे है और केरी मिनाटी के success मंतरा भी यही है कि YouTube पर आपको नहीं पता आपकी कौन सी वीडियो कब चलेगी YouTube पर आपको हमेशा काम करते रहना पड़ेगा पर patience रखना पड़ेगा और यह चाज़ YouTube के लिए नहीं हर एक field के लिए अपले के बले क्योंकि success को आप overnight expect नहीं कर सकते कि 2-4 दिन आपने काम क किया और आपको result नहीं मिले तो आपने काम करना ही बंद कर दिया don't ever expect success overnight आपको खुद को evolve करना पड़ेगा improve करना पड़ेगा consistent रहना पड़ेगा और यही केरी मिनाटी का success मंतरा है जहां पर gaming वीडियो से शुरुवात करके उसने reaction वीडियो बनाना शूरू करी और आज सब्सक्राइब जरूर करें जिससे हमें motivation मिलता है आप सभी के लिए ऐसा content रेगुलर लाने के लिए अब आपको next success story किस personality के ऊपर चाहिए मुझे comment box में जरूर बताईए so अब हम मिलते हैं next वीडियो में thank you so much